जय हिंद मेरे प्यारे बच्चे, आप सब कैसे हैं? आई होप सब अच्छे होंगे। इस वीडियोस में आप लोग को मैं जानकारी दिया हूँ कि ssc Gd 2021 में जो बच्चे क्वालिफाई हुए हैं या 2023 वाले बच्चे जो आगे की तैयारी करना चाह रहे हैं, इसका एक बहुत बड़ा इन्फॉर्मेशन मैं देने वाला हूं कि किन चीज़ों पे आप ज़्यादा फोकस करें। कॉन्ग्रेचुलेसन उन बच्चों का जिनका फिजिकल का नाम, फिजिकल में आप लोग का नाम आ चुका है, ठीक है। उन बच्चों को मैं एक बहुत ही अच्छा एक आश्वासन देना चाहता हूं जिसमें से बच्चे बाहर ज़्यादा होते हैं। जो 2018 वाले में आपने देखा होगा कि सबसे ज़्यादा जो बच्चे बाहर किए गए थे उन्हीं कारणों में, तो ये दो कारणों को हम चर्चा करेंगे। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे, ठीक है। अब हम आप लोग को बात करें मेरे प्यारे बच्चों बेहतरीन तरीका से, आ, ये कारण क्या है, इससे पहले हम बात करें मेरे प्यारे बच्चों सबसे बेहतरीन तरीके से कि ssc gd 2023 का हम लोगों ने बैच लॉन्च कर दिया है। इस बैच का प्राइस जो आप लोगों का है मेरे बच्चे, ठीक है, इसका प्राइस जो है वह चार सौ निन्यानवे रुपये का मात्र है। आप पेमेंट इस नंबर पे कर सकते हैं, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम। 25 तारीख से हमारा बैच स्टार्ट हो चुका है आप लोगों के लिए। ज़बरदस्त बैच है, इसमें आप लोग का मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस और लैंग्वेज पेपर पढ़ाया जा रहा है। साथ ही साथ रोहन सर, हम, सुबोध सर, तीन चार टीचर्स मिलके आप लोग को हर एक टॉपिक को बेहतर तरीके से क्लियर कराने की हम कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। और हम ये सारी जानकारी आप लोगों को हम साझा करेंगे कि कितनी बेहतरीन तरीके से आप लोगों का ये क्लासेस हो रहा है, ठीक है। ऐसे हम बात करें कि अगर जुड़ना होगा तो इसका पेमेंट करके इसकी पेमेंट का स्क्रीनशॉट आप इसी नंबर पे सेंड कर सकते हैं। अभी हम बात करें मुद्दे वाली बात क्या है, देखिए 2018 में जो सबसे ज़्यादा बच्चे बाहर हुए थे, ठीक है, दो कारण। सबसे बड़ा कारण एक था हाइट मेरे बच्चे, एक सबसे बड़ा कारण था हाइट। हाइट मेजरमेंट का एक एक सीमा बढ़ जाता है, अनुक्रिया बढ़ता है, किन कारणों पे ये भी मैं बता देता हूँ। जहाँ पे कट ऑफ कम जाता है, जब भी कट ऑफ कम किया गया है या कराया गया है, इसमें दो रीजन सबसे बड़े रहे हैं। इनकी हाइट मेजरमेंट को लेकर मेरे बच्चे, वो इसके हाइट की स्केल इनके ऊपर रहता है, वो अपना स्केल को अपर और नीचे कर देते हैं। हमें और आपको, हमको और आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन हाइट मेजरमेंट के जो तरीका है वह अपने तरीका जो है वो बदल देते हैं उन लोग। दूसरी कारण है कि सबसे ज़्यादा बच्चे जो हैं वह चेस्ट मेजरमेंट में भी छट जाते हैं, ठीक है। अब ये चेस्ट मेजरमेंट क्या होता है, सबसे ज़्यादा बच्चे जो चेस्ट मेजरमेंट, देखिए एक तो पहली बात कि नॉर्मल अगर किन्हीं बच्चों का 80 सेंटीमीटर है, ठीक है, अगर 80 सेंटीमीटर इनका है तो मेरे बच्चे यहाँ पे आपको क्या किया जाएगा, थोड़ा नीचे तरीके से वो नापेगा, ठीक है। जहाँ पे इनको इनको लग रहा है कि बच्चे का भीड़ बहुत ज़्यादा है, इनका तरीका बस निकालने का ये है कि भैया थोड़ा भी कमज़ोर टाइप का लगा भैया इसको निकालिए, चाहे वो इसका नंबर कितनों भी ज़्यादा हो, हमें मतलब इसका नहीं है ये, ठीक है। अगर हम आपको लोगों से बात करें सिंपल एक तरीका, तो हाइट मेजरमेंट और चेस्ट मेजरमेंट दो एक रीज़न रहा। हाइट मेजरमेंट में उन लोग क्या करते हैं कि आपकी जो प्रॉपर हाइट होता है वह उस हाइट को देखते नज़रअंदाज करते हुए, अगर आप सपोज करिए आपकी हाइट जो है वह एक सौ इकहत्तर सेंटीमीटर है, वहाँ पे आपको 169 सेंटीमीटर नाप दिया जाएगा। यदि आपकी हाइट 172 है तो मेरे प्यारे बच्चों पूरा प्रॉपर एक सत्तर सेंटीमीटर नापेगा, ठीक है। पिछले बार क्या हुआ था कि कटअप का जरिए लो नहीं था, जिसकी वजह से जिनकी प्रॉपर हाइट भी थी उनको भी लिया गया था, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखिएगा, ऐसा नहीं हुआ होगा। देखिए कम हाइट वाले बच्चों को ऐसा नहीं कि ले लिया जाएगा। कम हाइट वाले बच्चे का ऐसा मत समझना कि हम एक बार अभी पास कर लिए तो जब आप ज्वाइनिंग के टाइम जाते हैं वहाँ भी आपकी हाइट मेजरमेंट होती है, ठीक है। तो ये जो हाइट अगर बच्चा अगर किसी को डॉक्टर ने गलती से भी आपका गलत हाइट नाप दिया तो वो हमेशा कोई भी डॉक्टर या कोई भी मेजरमेंट या तो कोई भी एसोसिएट साहब अगर आपके मेजरमेंट करते हैं हाइट या चेस्ट का, तो ये चीज़ हमेशा वो ख्याल रखते हैं कि अगर आपकी हाइट एक बहत्तर है तो आपको एक इकहत्तर लिख के देगा, अगर आपकी चेस्ट पचासी है तो वह तिरासी लिख के देगा, जिससे कि कल रख के अगर आपकी थोड़ा कम भी होता है तो वो प्रॉब्लम इन्हें ना हो। क्लियर है? तो वो कभी भी आपको थोड़ा कम के ही देंगे। यदि आपकी चेस्ट और हाइट में प्रॉब्लम्स हैं तो मेरे प्यारे बच्चे आप लोग को एक चीज़ मैं बता दूं, थोड़ा सा अभी दिमाग लगाइए, अभी काम कर रही है इसके ऊपर। हाइट देखिए कम है तो आपका कोई राय दो नहीं कि भैया ऐसा नहीं कि स्टेचू रबड़ है इसको तीरेंगे तो लंबा हो जाएगा, लेकिन चेस्ट पे आप वर्क कर सकते हैं, जिम पे थोड़ा सा पुशअप सब पुलअप सब क्लिप कर सकते हैं, क्लिप रेड कर सकते हैं, इसका एक अपने एक, जो बेहतरीन एक न्यूट्रिशन है उसको ले सकते हैं, डाइट ले सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी जो प्रॉपर चेस्ट है वो आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रहे इस चीज़, दोनों चीज़ों पे सबसे ज़्यादा जो बच्चे बाहर होते हैं। अगर रनिंग की बात है तो रनिंग के बारे में मेरे प्यारे बच्चों जिनकी रनिंग बढ़िया है, पाँच किलोमीटर रनिंग जो बच्चा प्रैक्टिस कर रखा है, अभी जिन बच्चा प्रैक्टिस नहीं किया उन बच्चों के लिए मैं एक आश्वासन देना चाहता हूँ कि मैं भी एक सोलह सौ मीटर का एक स्पेशल धावक रहा हूँ। तो अभी मैं आपको एक, एक सजेशन देना चाहता हूँ कि पाँच मीटर की रनिंग अगर आप पहली बार करने जा रहे हैं, या तो एक गर्ल्स हो, मेल हो या फीमेल हो, तो आप एक चीज़ों पर ध्यान रखें कि आप रनिंग जो है ना मेरे बच्चे, वो पहले स्टार्टिंग में ना लंबा रनिंग करने की कोशिश करिए। मतलब क्या कि ज़्यादा टाइम तक आप धीरे ही दौड़िए, लेकिन ज़्यादा टाइम आप देने की कोशिश करिए कि हम अभी आधा घंटा या एक घंटा तक अपने आप को स्टे करिए ग्राउंड में और धीरे धीरे दौड़िए, कोई ज़रूरत नहीं है स्पीड दौड़ने का। अभी एक महीना आपके पास पूरा धीरे धीरे का टाइम लीजिए, एक घंटा पूरा रेगुलर दौड़ने का ताकत रखिए आपके अंदर। जिस टाइम आपके अंदर थोड़ा थोड़ा स्टेमिना बढ़ने लगेगा, एक घंटा आप अपने अनुसार वो दौड़ने लगेंगे, चाहे धीरे ही दौड़िए, एकदम वॉकिंग के टाइम वॉकिंग तरह के दौड़िए, लेकिन दौड़िए, ठीक है। अब धीरे धीरे जब एक महीना में आपका बॉडीज के अंदर जो स्टेमिना हो बिल्ड होगा, इसके बाद धीरे धीरे आप टाइमिंग लेना शुरू करिए। पाँच किलोमीटर का टाइमिंग रेगुलर मत लीजिए कि पाँच किलोमीटर का टाइमिंग मेरा कितना आ रहा है, क्योंकि इंजरी भी हो सकता है, आपके सीन पेन हो सकता है मेरे प्यारे बच्चों, लिगामेंट में प्रॉब्लम हो सकती है, इस चीज़ को ध्यान रखें। और ज़्यादा हिल इलाका पे लंबी लंबा रनिंग ना करें। हिल इलाका जो हिलिंग जो होता है मेरे बच्चे, वो उन लोगों के लिए होता है जो सोलह सौ मीटर स्पेशल लेना चाह रहे हैं या चार चार सौ मीटर का लेना चाह रहे हैं उन लोगों के लिए। अगर आप हिल इलाका चाहते हैं तो आप एक अच्छे शूज यूज कर सकते हैं, जैसे जिनके जो सोल होते हैं वो मोटे हैं, वो ये सब आप रोड रनिंग भी कर सकते हैं जिनका सोल बढ़िया, नहीं तो याद रखिए नॉर्मल शूज सेगा उगा का यूज करेंगे तो आपको प्रॉब्लम्स लिगामेंट में आएंगे आएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें था जो मैं बता दी हूँ कि रनिंग में अगर आप फिजिकल में जाते हैं तो दो चीज़ों पर स्पेशल ध्यान रखें, आपका हाइट और आपका चेस्ट, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे बाहर होते ही होते हैं, ठीक है। तो ध्यान रहे इन बातों पे। चलिए, अच्छा लगा वीडियोस को तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मेरे प्यारे बच्चों। साथ ही साथ एक चीज़ और भी मैं बताना चाहता हूँ, अनअकैडमी पे आज एक बजे, एक बजे जरूर जुड़िएगा, स्पेशल क्लास रखे हैं हिंदी का, ज़बरदस्त तरीके से मेरे बच्चे 2023 के लिए एक ज़बरदस्त एक आप लोगों के लिए रखा हूँ जिसमें आप भाग ले सकते हैं वो बच्चे। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मेरा रेफरल कोड D93 use करके ही ज्वाइन करें, ठीक है। तो आज एक बजे जरूर जुड़िएगा सभी के सभी बच्चे, एक बजे आप लोग के लिए स्पेशल मैं रखा हूँ, ठीक है। तो तब तक के लिए मिलते हैं, बाय बाय।